हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? I hope you all are well. तो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है fuel cell. तो fuel cell क्या होते हैं? ये इलेक्ट्रोकेमिकल सेल होते हैं जिनको हम फ्यूल देते हैं, उनका कंबजन कराते हैं और फिर वहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो देखो, फ्यूल तो कुछ भी हो सकता है, पर कंबजन किसकी प्रेजेंस में होता है? ऑक्सीजन के प्रेजेंस में होता है। फ्यूल हो सकता है आपका हाइड्रोजन हो सकता है, कार्बन मोनोऑक्साइड हो सकता है और मीथेन हो सकता है, ईथेन हो सकता है। तो जो भी हाइड्रोकार्बन गैसेज हैं वो भी हो सकती हैं। तो हमारे पास fuel cell का एक कॉमन एग्जांपल है हाइड्रोजन ऑक्सीजन fuel cell. तो यहाँ पे फ्यूल क्या है? हाइड्रोजन है ना, क्योंकि जो भी कंबजन होता है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है। तो देखो, ये है पोरस कार्बन की इलेक्ट्रोड्स। पोरस मतलब जिस पे पोर्स होते हैं छोटे-छोटे। तो, अ, पोरस कार्बन इलेक्ट्रोड क्यों लेनी पड़ती है? देखो, पोर्स इसलिए चाहिए क्योंकि हमें गैसेस एब्जॉर्ब करनी है और फिर उसको पास करना है जो हमारा सॉल्यूशन है उसकी तरफ। समझ में आया? अब देखो, क्योंकि गैसेस एब्जॉर्ब करनी है तो हम कुछ कैटलिस्ट भी ले लेते हैं जो कि, अ, जो एब्जॉर्ब करने की एफिशिएंसी है उसको बढ़ा देते हैं, जैसे कि प्लेटिनम, सिल्वर, कोबाल्ट ऑक्साइड। तो, अ, ये हम इन इलेक्ट्रॉड्स में क्या कर देते हैं, मिक्स कर लेते हैं। समझ में आ गया? अब देखो क्या होता है, हाइड्रोजन गई इधर, एब्जॉर्ब हुई और उसने क्या क्या कर दिया, टू इलेक्ट्रॉन्स यहाँ छोड़ दिए और टू एच पॉजिटिव सॉल्यूशन में चले गया। तो उसने उसके बाद क्या किया, ओ एच नेगेटिव के साथ मिलके एच टू ओ बना दिया। समझ में आ रहा है? अब देखो यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन्स इसने रिलीज़ किए हैं, तो इसका क्या हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज़ करना मतलब ऑक्सीडेशन होना। तो जिस इलेक्ट्रॉड पे ऑक्सीडेशन होता है उसको हम क्या कहते हैं, एनोड कहते हैं ना। तो ये क्या हो गया, हमारा एनोड हो गया। समझ में आ रहा है, ये एनोड हो गया। तो देखो हम एनोड की रिएक्शन देखते हैं। एनोड पे क्या हुआ, हाइड्रोजन था वो गया, उसने टू इलेक्ट्रॉन्स रिलीज कर दिए, टू एच पॉजिटिव बन के। सॉल्यूशन में ये, आ, सॉल्यूशन में ये टू एच पॉजिटिव बन के आ गया। अब क्या हुआ, टू एच पॉजिटिव और ओ एच नेगेटिव मिलके एच टू ओ बना लिए। तो ये टू हाइड्रोजन है और यहाँ टू प्लस वन थ्री हो गए। तो बैलेंस करने के लिए यहाँ टू कर देते हैं और यहाँ भी टू कर देते हैं। ये इतना समझ में आया। अब ओवरऑल एनोड पे क्या रिएक्शन होगी, देखो हाइड्रोजन थी स्टार्टिंग में, हमने इसमें एक्स्ट्रा, आ, मतलब क्या मिला इसमें जो फर्दर रिएक्शंस हुई, तो टू ओ एच पॉजिटिव मिला।
तो क्या बना, टू एच टू ओ बना, टू एच टू ओ बना, और जो टू इलेक्ट्रॉन्स हैं वो रिलीज हुए। समझ में आया? तो इसको मैं मिटा के लिख लेता हूँ। तो देखो एनोड पे क्या हुआ, H positive plus two O H negative, यहाँ बना हमारे पास H two O plus two electrons, ये रिलीज हो गए। ये टू एच टू ओ बना था, ठीक। अब देखो कैथोड पे क्या होता है, देखो हम जब आ, इस सेल को कनेक्ट करते हैं, ठीक, यहाँ से ये कनेक्ट किया हमने इधर, यहाँ पे कुछ भी लगा दिया जो भी अप्लायंस लगाना था, तो वो काम करना स्टार्ट करता है। क्यों? क्योंकि टू इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, यहाँ से इधर की तरफ मूव करते हैं, मूव करेंगे। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। <clears throat> इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, मिलेंगे। तो इलेक्ट्रॉन्स मिलने का मतलब क्या हुआ, <clears throat> रिडक्शन हुआ, है ना। तो जिस इलेक्ट्रोड पे रिडक्शन होता है उसको हम क्या कहते हैं, कैथोड। तो ये कैथोड हुआ। अब देखो क्या होता है, <clears throat> इस इलेक्ट यहाँ क्या करते हैं हम, ऑक्सीजन ट्रांसफ़र करते हैं इस इलेक्ट्रोड की तरफ, ठीक। तो देखो क्या होता है कैथोड पे, तो O2 हम कैथोड की तरफ ट्रांसफ़र करते हैं, प्लस H2O ये सॉल्यूशन से लेता है। देखो जो भी मैं कैथोड पे रिएक्शन लिखा रहा हूँ ना, ये ओवरऑल रिएक्शन है, क्योंकि कैथोड पे जो भी रिएक्शंस होती है उसका पाथवे पता नहीं चलता है, मतलब पहले कौन सी हुई फिर कौन सी हुई। जैसे एनोड पे था ना, पहले एक रिएक्शन हुई फिर दूसरी हुई, फिर हमने ओवरऑल लिखी। कैथोड पे भी होता सेम है, पर उसका एग्जैक्टली पाथवे पता नहीं चलता है कि पहले पहले कौन सी हुई फिर कौन सी हुई, ठीक। तो देखो H2O ये सॉल्यूशन से लेता है वो, फिर क्या होता है, और ये H2O वाटर नहीं लेता है पूरा, ये आयंस लेता है जो मिलके H2O बनाते हैं। समझ में आ रहा है, ठीक। तो एनोड से फिर ये टू इलेक्ट्रॉन्स आते हैं और ये OH नेगेटिव में चेंज होके एक्वा सॉल्यूशन में आ जाता है। अब देखो बैलेंस करो, तो जो भी बैलेंस करेंगे हम, यहाँ कोफिशिएंट में तो आएगा फोर आएगा, थ्री आएगा, फाइव आएगा, जो भी आएगा, मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन बराबर होने चाहिए। अब देखो यहाँ पे हाइड्रोजन टू है और ऑक्सीजन क्या है, थ्री है, ठीक। तो हम इनको बराबर करके यहाँ करने के लिए यहाँ टू कर देते हैं ताकि ऑक्सीजन भी फोर हो जाए और हाइड्रोजन भी फोर हो जाए। तो यहाँ पे भी फोर करेंगे। अब देखो नेगेटिव चार्ज भी कितने हो गए, फोर हो गए ना, तो यहाँ भी हमें फोर करना पड़ेगा ना, और अगर हमने यहाँ फोर किया तो ऊपर भी फोर करना पड़ेगा ना, यहाँ भी फोर होना, होना चाहिए एनोड पे, तो इसका मतलब इसको भी टू से इंटू कर लेते हैं इस पूरी रिएक्शन को। अब देखो ओवरऑल क्या होगी, ओवरऑल जो रिएक्शन होगी, ओवरऑल देखो <clears throat> hydrogen हमने दी और ऑक्सीजन हमने दी, ये दोनों गैसेस दी, तो ये लिखना पड़ेगा। तो two H two plus O two ये तो हमने दिया। अब देखो क्या होता है, O H negative, four O H negative, ये टू ये है और ये टू से इंटू होगा तो फोर ओ एच नेगेटिव, ये एच टू के साथ रिएक्शन करके वाटर बनाया, ठीक, तो उसने लिए और इसने four O H negative release कर दिए, तो एक ने लिए और एक ने दिए, सॉल्यूशन से एक ने लिए एक ने सॉल्यूशन में दिए, तो आ, ये कैंसिल आउट हो गया, इसको लिखने की ज़रूरत है नहीं हमें, ठीक, तो ये कैंसिल आउट हो गया। अब देखो दूसरी चीज़, ये फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ भी फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर मतलब ये टू इंटू टू बाहर है ना, तो फोर हो गए, तो एक ने दिए और एक ने लिए, तो कैंसिल, समझ में आया। दूसरी चीज़, अब वाटर का देखो, यहाँ टू एच टू ओ है और यहाँ कितना हो गया फोर H two O, two ये है और ये टू बाहर इंटू होगा तो कितना हो जाएगा फोर एच टू ओ, तो यहाँ फोर है और यहाँ टू है, तो इसने फोर एच टू ओ बनाए और इसने केवल टू एच टू ओ लिए, तो मतलब हमारे पास कितना बचा टू एच टू ओ, तो प्रोडक्ट में बचा ना, देखो ये प्रोडक्ट है, तो हमें टू एच टू ओ मिला, तो ये ओवरऑल रिएक्शन हो गई। तो चलो fuel cell के कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो देखो ये थ्री हैं इंपॉर्टेंट, इनको याद कर लेना। फर्स्ट है हाई एफिशिएंसी। तो देखो जो कन्वेंशनल मेथड्स होते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के, उसमें क्या होता है, जो फ्यूल होता है उसका कंबजन किया जाता है, फिर हीट प्रोड्यूस होती है और वो हीट फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के काम में लाई जाती है, ऐसा होता है। बट fuel cell में क्या होता है, जो फ्यूल की एनर्जी होती है उसको डायरेक्टली इलेक्ट्रिसिटी में प्रोड्यूस किया जाता है, तो इसलिए एफिशिएंसी ज़्यादा हो जाती है, ठीक। तो जो कन्वेंशनल मेथड्स हैं उसमें हमें जो एफिशिएंसी मिलती है वो फोर्टी परसेंट मिलती है। एफिशिएंसी मतलब जितनी हमें इलेक्ट्रिसिटी मिलनी चाहिए थी उसका कितना परसेंट मिलता है, वही क्या है, एफिशिएंसी है। तो fuel cell में हमें देखो sixty percent to eighty percent efficiency मिल जाती है। समझ में आ गया, फर्स्ट हाई एफिशिएंसी। सेकंड है कंटिन्यूस सोर्स ऑफ एनर्जी। तो देखो जब तक हम रिएक्टेंट्स देते रहेंगे सेल को, फ्यूल देते रहेंगे, तब तक कंबजन होते रहेगा और हमें इलेक्ट्रिक एनर्जी मिलती रहेगी, ठीक। और साथ ही साथ यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट भी ख़त्म होने नहीं वाला है। देखो यहाँ पे कोई भी आयन नहीं है, इलेक्ट्रोलाइट ख़त्म नहीं होने वाला है। साथ ही साथ जो इलेक्ट्रॉड्स हैं वो भी ख़राब नहीं होने वाली, क्योंकि वो रिएक्शन में पार्ट नहीं कर रही है। तो इसीलिए हमें कंटिन्यूस एनर्जी मिलती रहती है, कंटिन्यूस इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती रहती है। इसीलिए इसको स्पेस जो प्रोग्राम होते हैं उनमें भी यूज़ किया जाता है। जैसे अपोलो स्पेस प्रोग्राम था अमेरिका का, मून पे जाने वाला, उसमें इसको यूज़ किया गया था, ठीक। और साथ ही साथ देखो इसमें जो वाटर प्रोड्यूस होता है, इसी वाटर को जो एस्ट्रोनॉट्स होते हैं वो पीते हैं। थर्ड है पॉल्यूशन फ्री वर्किंग। तो देखो यहाँ पे कोई भी हमें ऐसा बाई प्रोडक्ट नहीं मिल रहा है जो पॉल्यूशन क्रिएट करे इन्वायरमेंट के लिए। हमें जो भी प्रोडक्ट मिल रहा है, बाई प्रोडक्ट मिल रहा है, वो क्या मिल रहा है, वाटर मिल रहा है, ठीक। तो पॉल्यूशन फ्री वर्किंग है। समझ में आ गया? तो ठीक है, thank you.